फीमेल को नीचे इचिंग होना या पेन होना या गंदा डिस्चार्ज आना डेफिनेटली आपकी सेक्स लाइफ में बहुत सारी अड़चनें क्रिएट कर देता है। जब आपकी वाइफ या आपके पार्टनर ये कंप्लेन करे कि मुझे ठीक नहीं नीचे फील हो रहा, मुझे अजीब सी इचिंग हो रही है, तो डेफिनेटली आपको उन दिनों ब्रेक करना पड़ता है। और यूटीआई या यूरिनरी इन्फेक्शन फीमेल्स में बहुत कॉमन कारण है उनके इरिटेशन या मूड स्विंग का। अगर आपको भी इस तरह के नीचे इन्फेक्शन ज़्यादा रहते हैं जिससे स्मेल रहता है, डिस्चार्ज अजीब से होने लग जाता है, तो डेफिनेटली ये वीडियो आपके लिए है। मैं आज बात करूंगी ऐसे दो कॉमन इन्फेक्शंस की जो फीमेल को होते हैं और जिसकी वजह से ऑब्वियसली प्रॉब्लम्स बढ़ जाती हैं और इरिटेशन बढ़ती है, नीचे से स्मेल आती है। इलाज क्या है, ट्रीटमेंट क्या है, क्यों होता है, कैसे इससे बचा जाए, सबके बारे में डिटेल में बात करूंगी। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें, हर महिला और पुरुष को देखना ज़रूरी है, कपल्स डेफिनेटली देखें, चैनल को subscribe करना नहीं भूलें। तो जो दो मोस्ट कॉमन इन्फेक्शंस फीमेल को होते हैं, सबसे पहला होता है यीस्ट इन्फेक्शन, जिसे हम फंगल इन्फेक्शन बोलते हैं। ये कैंडिडा एल्बिकन्स के होने से हो जाता है और इसके अंदर वाइट डिस्चार्ज होना, इरिटेशन होना, इचिंग होना काफ़ी ज़्यादा कॉमन है। दूसरे नंबर पे है बैक्टीरियल वैजिनोसिस, जो कि आपके आसपास, योनि के आसपास बैक्टीरिया का बढ़ना हो सकता है। ये बैक्टीरिया भी इरिटेशन, रेडनेस, इचिंग इसे क्रिएट करेगा, साथ साथ यूरिन भी पेनफुल हो सकता है। यीस्ट इन्फेक्शन हो जाता है हार्मोनल चेंजेस से, कोई एंटीबायोटिक आप काफ़ी समय से यूज़ कर रहे हैं, कोई टाइट क्लोथिंग, डायबिटीज़ या इम्यून सिस्टम कम होने से। जबकि बैक्टीरियल वेजिनोसिस हो जाता है मल्टीपल सेक्स पार्टनर, स्मोकिंग या हार्मोनल चेंजेस की वजह से। ट्रीटमेंट की अगर मैं बात करूं तो जो फंगल इन्फेक्शन है या यीस्ट इन्फेक्शन है वो फंगस के कारण हुआ है, इसलिए एंटी फंगल क्रीम्स का वहाँ पे इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि कुछ मेडिसिन्स भी हैं जो फंगल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के काम आती है, जो कि आपको आपका गायनाकोलॉजिस्ट रेकमेंड करेंगी। इसके अलावा अगर आपको बैक्टीरियल वैजिनोसिस हो गया है तो फिर एंटीबायोटिक्स ट्रीटमेंट आपको लेना पड़ेगा, क्योंकि वो बैक्टीरिया के कारण हुआ है। फिर हम बात करेंगे कि इनसे बचा कैसे जाए। अब ये हो गया, चार पाँच दिन का आपने कोर्स कर लिया, ठीक हो गया, अब आपको समझ में आने लगा है कि ये कैसे हो गया है, लेकिन अब इसका ट्रीटमेंट क्या है। मोस्टली जब आपको इस तरह के यूटीआई या फिर नीचे इन्फेक्शंस होते हैं तो वो ठीक होने में नौ दस पाँच दिन लगाते हैं और तब तक कि आपकी हालत इतनी ख़राब हो जाती है कि आपको ना तो कहीं जाने का मन करता है, ना ही आपको किसी से अच्छे से बात करने का मन करता है, नीचे बहुत इची या स्मेली रहता है, तो बेटर है इन्हें प्रिवेंट किया जाए। प्रिवेंट करने के लिए सबसे पहले ऊपर रखेंगे कि आप डेली अपने अंडरगारमेंट्स को चेंज करें। डोंट वियर कोई भी अंडरगारमेंट जो आपको लग रहा है काफ़ी ज़्यादा गीला हो रहा है या फिर आ, वैसे भी डिस्चार्ज, तो don't wear it, change it every day और हमेशा कॉटन अंडरवेयर्स का ही इस्तेमाल करें ताकि इन्फेक्शन ग्रो ना हो। दूसरे नंबर पे रखना चाहूँगी कि हमेशा एक अच्छे वॉश से धोएं। अगर आप हाइजीन का ध्यान नहीं रख रहे हैं, आप कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा पैराबेंस या एस एल एस वाले वॉश यूज़ कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा फॉर्म को यूज़ करते हैं, तो डेफिनेटली वो इम्पैक्ट कर सकता है। एक ऐसा वॉश जिसमें हल्दी हो, चंदन हो, बेसिक घर की बनी हुई चीज़ें हों, तो वो डेफिनेटली हेल्प करती है।
इसलिए मैं रेकमेंड करती हूँ Namyaa Haldi Chandan intimate wash. ये बेस्ट इसलिए क्योंकि एक तो इरिटेशन नहीं है, इचिंग नहीं है, नेचुरल चीज़ों से बना हुआ है, कुछ भी आर्टिफिशियल इसके अंदर नहीं है। तो मेल हो या फीमेल, स्पेशली आप जब नेचुरल वॉश की यूज़ कर रहे हैं तो उसका नुकसान नहीं है। तो अपनी योनि के आसपास डेफिनेटली आप एक अच्छा इंटीमेट वॉश यूज़ करें ताकि हाइजीन को लेकर हम कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ ना करें। तीसरे नंबर पे हम बात करेंगे कि हमें वहाँ पे वेंटिलेटेड रखना है। ऐसा नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा टाइट अंडरवेयर्स या बहुत ज़्यादा हाई, जैसे हम बोलते हैं बहुत स्किनी जीन्स को आप पहन रहे हो, जब आपको लग रहा है कि धीरे धीरे रीचिंग स्टार्ट हो गई है या कुछ अजीब सा फील हो रहा है, then take care of your hygiene. साथ में शुगर वाली चीज़ें ज़्यादा ना खाएं क्योंकि शुगर अट्रैक्ट करता है फंगल इन्फेक्शन को, तो प्लीज़ इसे अवॉइड करें। प्रोबायोटिक्स का सेवन आप कर सकते हैं, अच्छे डाइट ड्रिंक्स ले सकते हैं जिससे इन्फेक्शन धीरे धीरे दूर हो जाए। मेडिसिनल ट्रीटमेंट जो आपका डॉक्टर कहेगा उसे आपने करना ही है अगर आपको इन्फेक्शन होने के चांसेस लग रहे हैं या फिर बढ़ रहे हैं। साथ साथ अच्छा हाइजीन आपकी प्रायोरिटी पे होना चाहिए और यही हाइजीन आपको प्रोटेक्ट करता है जब आप सिंथेटिक फाइबर्स पहनते हैं या फिर आप कभी-कभी कुछ थोड़ा डिफरेंट पहन लेते हैं, तो अगर आपका हाइजीन इंश्योर है तो ये सब चीज़ें कभी-कभार थोड़ी स्किप भी हो जाए तो चल जाता है। इसलिए ज़रूरी है एक अच्छा वॉश। लिंक मैं आपको दे देती हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चैनल पे नए हैं हमारे साथ जुड़े रहें और ऐसी बहुत सारी वीडियोज़ के लिए कनेक्टेड रहें। ज़रूरी क्या है इस चैनल को subscribe करना ताकि ऐसे बहुत सारा कंटेंट आप मिस ना कर दें।